अक्सर इस तरह की बाते सुनने को मिलती रहती हैं कि भूझपूरी फिल्मों में अश्लीलता जादा होती है अब तमाम लोग इस तरह की बातों को ये कहते हुए खारिस कर देते हैं कि अश्लीलता किसी जगे पर नहीं है बॉलीवुट से लेकर हॉलीवुट तक में मौझूद अश्लीलता के आंकड़े पेश किये जाने लगते हैं मगर क्या इस तरह की बाते कह देने से स्थीती बहतर हो जाएगी दरसल हम ऐसा इसले कह रहे हैं क्योंकि हुली जैसे त्योहार के आते ही बोचपूरी संगीत में अश्लीलता अपनी चरण सीनिमा पर पहुँच जाती है अब देखे इस साल हुली के मद्दे नजर लेवेला माजर लेंगवा से हुली खेलब चोली उतार के चोली में डीजल डालता है जैसे गानों के अपशप्तों को देख कर और सुन कर तो इन गानों के स्थर का पता लगी जाता है बड़ी बात तो ये है कि इस तरह के अश्डील ता छोटे मोटे गायक ही नहीं बलकि बड़े बड़े गायक भी इस तरह के अश्डील गानों को गाने से पीछे नहीं हटे है चोटे गायकों के लिए तो इस तरह के तेहर एक मौके की तरह होते हैं और वो खुद हिट कराने के लिए बद्दे से बद्दे गानों को भी गाने से पीछे नहीं हटते खैर अब अगर इन गायकों की दलीलें सुने तो ये कहते हुए नजर आते हैं कि पबलिक सुनती है तो इस तरह के गानों को वो गाते हैं यानि कहीं न कहीं समाज में भी इस तरह के गानों को पसंद करने वालों की कोई कमी नहीं है मगर सवाद ये उठता है कि एक वर को ध्यान में रखते हुए भूहर गानों को बनाने से प्रहेस किया जाना चाहिए या नहीं नेक्स्ट नई न्यूस के लिए अभिलाश के रिपोर्ट